हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back IITian Academy. Myself Kailash Kumar, MSc Mathematics department of IIT Kharagpur. दोस्तों आज हम करेंगे lecture number two. Lecture number two हमने जो प्रीवियस जो हमारा लेक्चर था, प्रीवियस जो लेक्चर था हमारा कन्वर्जेंस ऑफ रियल sequence के ऊपर था। हमने इस लेक्चर में क्या क्या पढ़ा आइए देखते हैं। इस लेक्चर में हमने sequence के बारे में जाना, sequence क्या चीज़ होती है और उसका रिप्रेजेंटेशन हमें किस प्रकार से करना होता है। ओके, इसको करने के बाद हमने जाना रेंज क्या होती है sequence की, और उसके बाद में रेंज को बताने के बाद हमने जाना कि कांस्टेंट sequence क्या होता है और आइडेंटिटी sequence क्या होता है, इक्वल sequence क्या होता है। उसके बाद में हमने बाउंडेडनेस और अनबाउंडेड इन चीज़ों का हमने पढ़ा। बाउंडेड और अनबाउंडेड क्या होता है, बाउंडेड अबव बाउंडेड बिलो क्या होता है। इनको करने के बाद आइए लेक्चर नंबर टू आते हैं। ओके, उसको करने के बाद हमने जाना कि monotonic sequence क्या होता है। ये हमारा है अभी लेक्चर जो है वो है monotonic sequence. मोनोटोनिक दोस्तों मोनोटोनिक का मतलब जो हिंदी में मीनिंग होता है वो होता है एक दिष्ट अनुक्रम, एक दिष्ट अनुक्रम, एक दिष्ट अनुक्रम। इसके बाद दोस्तों monotonic sequence एक होता है स्ट्रिक्टली monotonic sequence. दो चीज़ें होती हैं हमारे पास, एक होता है strictly monotonic sequence, okay, strictly monotonic sequence होता है हमारे पास। तो यहाँ से क्या होता है, एक तो होता है एक दिष्ट अनुक्रम, एक होता है निरंतर एक दिष्ट अनुक्रम, निरंतर एक दिष्ट अनुक्रम। ओके, और दो टर्म और आती है दोस्तों, एक होता है स्ट्रिक्टली मोनोटोनिक, एक होता है स्ट्रिक्टली मोनोटोनिक डिक्रीजिंग। ओके, ये हमारे पास चार टर्म होती है। एक तो होता है हमारे पास पहले तो monotonic sequence आएगी, मोनोटोनिक क्या होता है, उसके बाद पढ़ेंगे हम स्ट्रिक्टली मोनोटोनिक क्या होता है, उसके बाद में पढ़ेंगे स्ट्रिक्टली decreasing sequence क्या होता है ना, ये स्ट्रिक्टली मोनोटोनिक। उसके बाद में दोस्तों लिखना है ओके, आइए जानते हैं monotonic sequence क्या होता है। जो या तो मोनोटोनिक हो जैसे बढ़ती रहे, या फिर मोनोटोनिक क्या हो, डिक्रीजिंग हो। ओके, या तो increasing sequence होती है कोई भी, जैसे मान लीजिए ये कोई sequence है, या तो ऊपर की तरफ जा रही है तो इंक्रीजिंग करती जा रही है ना। एक होता है डिक्रीजिंग, तो ये क्या होता है डिक्रीजिंग, जैसे डिक्रीज कोई भी चीज़ कर रही होगी है ना, इसकी वैल्यू लगातार बढ़ रही है वो इंक्रीजिंग। इंक्रीजिंग को मैं मोस्टली इससे लिखूंगा इंक्रीजिंग, और डिक्रीजिंग को मोस्टली मैं इससे लिखूंगा डिक्रीजिंग करना। ओके, तो इस प्रकार से monotonic sequence क्या होती है, स्ट्रिक्टली मोनोटोनिक क्या होती है, उसके बाद में मोनोटोनिक increasing sequence क्या होती है। तीसरा जो टॉपिक आता है हमारा वो होता है monotonic increasing, monotonic increasing sequence. एक होता है हमारा मोनोटोनिक decreasing sequence. ओके, ये हमारे पास चार टर्म होगी। आइए इन टर्म के बारे में जानते हैं कंटिन्यूसली। अब मोनोटोनिक जो sequence होती है उसके बारे में पढ़ते हैं। मोनोटोनिक मोनोटोनिक जो sequence होते हैं, एक ऐसा अनुक्रम या तो एक दिष्ट वर्धमान हो या एक दिश ह्रासमान हो तो एक दिष्ट अनुक्रम कहलाता है या मोनोटोनिक अनुक्रम कहलाता है। मतलब एक्शन हमारे पास sequence है वो या तो मोनोटोनिक इंक्रीजिंग होना चाहिए या मोनोटोनिक डिक्रीजिंग होना चाहिए, तो वो क्या कहलाता है, monotonic sequence कहलाता है। आप लिखेंगे, हिंदी में बता देता हूँ, यदि अनुक्रम एक्शन या तो या तो मोनोटोनिक इंक्रीजिंग हो, मतलब एक दिष्ट एक दिष्ट वर्धमान, एक दिष्ट वर्धमान हो, या फिर एक दिष्ट ह्रासमान, एक दिष्ट ह्रासमान हो, उसे monotonic sequence बोलते हैं या निरंतर sequence बोलते हैं, निरंतर अनुक्रम बोलते हैं, monotonic sequence कहते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन जो होता है अच्छे लेवल का आता है। हम जो तैयारी कर रहे हैं फर्स्ट ग्रेड और NVS KVS के लिए जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं वहां तक की हम तैयारी कर रहे हैं। ओके, और ये जो सिलेबस है वो CSIR NET और GATE का भी सिलेबस है, तो मैं थोड़ा हाई लेवल लेकर चल रहा हूँ। लो लेवल के क्वेश्चन भी हम करेंगे, लेकिन हाई लेवल के भी क्वेश्चन हमें करना जरूरी है, क्योंकि आज के समय एग्जाम का जो लेवल है वो ज़्यादा हाई हो चुका है। आपने अगर NVS KVS के क्वेश्चन उठा के देखे होंगे, वहाँ पर भी क्वेश्चन अच्छे बनते हैं इसके। ओके, तो आइए जानते हैं इस चीज़ के बारे में। तो उसे monotonic sequence कहते हैं। उसके बाद में आता है स्ट्रिक्टली monotonic sequence क्या होता है। ओके, monotonic sequence कहते हैं।
Strictly monotonic sequence. Strictly का मोनोटोनिक क्या क्या होता है? अगर हमारे पास जो monotonic sequence है या तो एक दिष्ट वर्धमान हो या एक दिष्ट ह्रासमान हो, लेकिन अगर जैसे देखो कई बार वैल्यू ऐसे आती है टू टू फिर थ्री आ जाए फिर फाइव आ जाए फिर फाइव आ जाए, ऐसे करते करते तो ये monotonic sequence अब बढ़ रही है। लेकिन स्ट्रिक्टली मोनोटोनिक मतलब हमेशा टू के बाद में थ्री आएगा फिर फाइव आएगा, इस प्रकार से हमेशा बढ़ती रहे, मतलब स्ट्रिक्टली मोनोटोनिक। एक होता है मोनोटोनिक इस प्रकार से, ओके। तो स्ट्रिक्टली मोनोटोनिक का आपको पता है, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब लगातार बढ़ती ही जाना है ना। उसके बाद में दोस्तों थर्ड जो पॉइंट है हमारा वो है वो है स्ट्रिक्टली increasing sequence. क्या है? स्ट्रिक्टली मोनोटोनिकली increasing sequence. पहला जो है monotonically increasing sequence, okay. Monotonically increasing sequence क्या होता है वो अपन देखते हैं ना। मोनोटोनिकली increasing sequence के लिए आप लिखोगे, देखो वैसे तो मैं आपको बता देता हूँ मोनोटोनिक इंक्रीजिंग का मतलब क्या है कि एक्सन प्लस वन हमेशा क्या होगा, ग्रेटर देन एक्सन होगा। एक्सन प्लस वन हमेशा ग्रेटर देन एक्सन होगा, मतलब ये जो एक्सन की वैल्यू है वो मोनोटोनिक इंक्रीजिंग कर रहा है तो एक्सन की वैल्यू छोटी होगी, एक्स टू की वैल्यू उससे बड़ी होगी, फिर एक्स थ्री की वैल्यू उससे बड़ी होगी, एक्स फोर की वैल्यू और लास्ट में जो भी वैल्यू आएगी वो सबसे बड़ी होती चली जाएगी। मतलब सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है, एक्स वन है, फिर एक्स टू उससे बड़ी है, फिर एक्स थ्री उससे बड़ी है, फिर यहाँ पर मान लीजिए एक्स आ रहा है, फिर उसके बाद में दोस्तों एक्स प्लस वन आएगा। इस प्रकार से स्ट्रिक्टली मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग का मतलब क्या, हमेशा वैल्यू जो बढ़ती रहेगी वो है, okay, strictly monotonic sequence, okay. इस प्रकार से ये जो मोनोटोनिक increasing sequence है वो तो ये हो गई। यहाँ पर हमने एक बात का ध्यान किया होगा, ये ये x n plus one greater than equal to x n लिखा गया, लेकिन दोस्तों अगर मैं ये लिखूं x n plus one greater than x n, मैं मान ली इतना ही लिखता हूँ x n plus one greater than x n, इसका मतलब क्या है कि ये इक्वल इक्वल का जो चिन्ह है वो नहीं है हमारे पास, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, ये हो गया strictly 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 monotonic increasing, strictly monotonic increasing sequence. समझ में आया डिफरेंस क्या है? एक तो होता है मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग, मतलब बढ़ रही है लेकिन इक्वल भी हो सकती है। जैसे मैंने आपको sequence बताया टू टू फिर थ्री फिर फिर फाइव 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 फिर सेवन एट नाइन, ऐसे करते करते। तो मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग का मतलब क्या है, वो sequence इक्वल भी हो सकती है, x n plus one greater than x n होता है, जहां पर एन बिलोंग टू क्या होता है, नेचुरल नंबर होता है। और स्ट्रिक्टली monotonic sequence का मतलब क्या होता है दोस्तों, स्ट्रिक्टली monotonic sequence का मतलब क्या होता है?
कि उसके अंदर x n plus one greater than होगा हमेशा एक्स एन से, लेकिन कभी इक्वल नहीं होगा। तो आपको लिखना है, आपको लिखना है मोनोटोनिक increasing sequence के लिए आप क्या लिखोगे कि अनुक्रम एक्शन में यदि अनुक्रम एक्शन, अनुक्रम एक्शन या sequence xn monotonically increasing, monotonically increasing sequence, M का मतलब मोनोटोनिकली increasing sequence कहलाती है यदि क्या होगा x n plus one greater than हो एक्सन से। Okay, for all n belong to N. आप लिखोगे मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग के लिए आपने लिख लिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक होता है स्ट्रिक्टली मोनोटोनिक इंक्रीजिंग, आप लिखोगे कि अनुक्रम, अनुक्रम का मतलब क्या है sequence, कि अनुक्रम एक्सन में यदि, में यदि x n plus one greater than x n हो तो x n plus one greater than x n हो तो यह हो तो, और for all n belong to N है, हो तो यह एक दिष्ट, एक दिष्ट निरंतर एक दिष्ट, निरंतर एक दिष्ट अनुक्रम कहलाती है। ओके दोस्तों, वैसे जो रियल एनालिसिस है उसके अंदर आप टर्म मोस्टली इंग्लिश में याद रखोगे तो काफ़ी आसानी होगी आपको समझने में, क्वेश्चन को भी काफ़ी आसानी से आप समझ पाओगे। ओके, क्योंकि निरंतर एकदिष्ट का मतलब अनुक्रम, निरंतर एकदिष्ट अनुक्रम का मतलब ही क्या है कि स्ट्रिक्टली monotonic sequence होनी चाहिए। तो आपको इन बातों का पता होना चाहिए कि कौन सी टर्म को हम क्या बोल रहे हैं। ओके, क्योंकि हमने जब पढ़ा है वो सारी इंग्लिश में ही पढ़ी है, किताबें लगभग होगी, लेकिन फिर भी <clears throat> यहाँ आपको कन्वर्ट करके बता रहे हैं। ओके, इस प्रकार से हमने ये जाना। और इसका दोस्तों एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। इसका जो एग्जाम्पल होगा वो होगा n upon n upon n plus one, n upon n plus one. ये क्या है, स्ट्रिक्टली मोनोटोनिक इंक्रीजिंग जो sequence है उसका एक एग्जाम्पल है। कैसे, एन की वैल्यू क्या रखनी है, एन इक्वल टू मैंने बताया था बिलोंग टू एन होता है, तो एन की जगह पर वन रखोगे, यहाँ एन प्लस वन टू होगा, उसके बाद में क्या होगा टू रखोगे तो यहाँ थ्री होगा, थ्री रखोगे तो फोर होगा। इस प्रकार से दोस्तों ये जो sequence है वो चलती जाएगी। और ये क्या है, स्ट्रिक्टली increasing sequence है। पहले वन बाई टू था, फिर टू बाई थ्री हो गया, मतलब स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग बढ़ते जा रही है। ओके, कोई दिक्कत नहीं है, उम्मीद करता हूँ इतना आपको समझ में जरूर आया होगा। चलिए आगे वाला जो टॉपिक है वो करते हैं कि मोनोटोनिकली decreasing sequence क्या होता है। Monotonically decreasing sequence, monotonically decreasing को लिखते हैं ऐसे, मोनोटोनिकली decreasing sequence. ओके दोस्तों, मोनोटोनिकली decreasing sequence इसको हिंदी में बोलते हैं एक दिष्ट ह्रासमान अनुक्रम।
यहाँ से जो क्वेश्चन है वो डायरेक्टली स्ट्रेट स्ट्रेट फॉरवर्ड आते हैं कि कन्वर्जेंट है या नहीं है, डाइवर्जेंट है या नहीं है, ऑसिलेटिंग करेगी नहीं करेगी, या फिर आपको पूछा जाएगा कि इसमें कौन सा टेस्ट, हमें जो जितने प्रकार के टेस्ट हैं कन्वर्जेंस के लिए वो अप्लाई करने होते हैं, लगभग पी टेस्ट का यूज करने से या फिर कंडीशन, और फिर उसके बाद में कंडीशनली कन्वर्जेंट, इस प्रकार के जो सवाल हैं वो आते हैं यहाँ पर। लेकिन फिर भी हम स्टेप बाय स्टेप सभी सभी जो जितने भी हमारे जो अपन कर रहे हैं थ्योरी वो हमें करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, अगर आपको रियल एनालिसिस समझ में आना चाहिए तो। sequence के अंदर दो टॉपिक ही हमारे इम्पोर्टेंट है, आइए इन चीज़ को करते हैं। तो दोस्तों आप लिखोगे अनुक्रम एक्सन में यदि xn plus one less than equal to xn होता है, ओके, यदि एक्सन में अनुक्रम एक्सन में यदि xn plus one less than equal to xn होता है और for all n belong to natural number, okay, अर्थात क्या लिख सकते हैं हम, इसको लिख सकते हैं दोस्तों कि एक्स वन सबसे बड़ा होना चाहिए, उसके बाद में एक्स टू होना चाहिए, उसके बाद में एक्स थ्री होना चाहिए। मतलब स्टार्टिंग की जो वैल्यू है एक्स वन सबसे बड़ी वैल्यू होगी, डिक्रीजिंग करते हुए जाएगी, सबसे बड़ी वैल्यू हमने पहले लिख ली, उसके बाद में वैल्यू धीरे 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 कम होती हुई जाएगी। ओके, इक्वल का चिन्ह भी है, इक्वल टू भी हो सकता है एक्सन, ओके, और फिर आएगा एक्सन प्लस वन आएगा। इस प्रकार से दोस्तों ये decreasing sequence अपनी बनती है। ओके, उसके बाद में आता है स्ट्रिक्टली मोनोटोनिकली decreasing sequence क्या चीज़ है वो जानते हैं। ओके, उसके बाद में आता है strictly monotonic decreasing sequence, strictly monotonic decreasing sequence जिसे आप हिंदी में बोलते हैं निरंतर एकदिष्ट ह्रासमान अनुक्रम। ओके, यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, एक अनुक्रम जो एक्सन होगा वो हमेशा एक्स लेस देन एक्सन होगा। Okay, for all n belong to N. बस फर्क इतना ही है दोस्तों, यहाँ पर इक्वल टू का चिन्ह आया है और यहाँ पर इक्वल टू का चिन्ह नहीं है, और डेफिनेशन सेम है, कोई दिक्कत नहीं है, पिछले हमने जो डेफिनेशन की थी वैसे ही है। तो इसका दोस्तों एग्जाम्पल जो है वो है one by N. One by N क्या होता है, आइए इसको लिखते हैं। एन की जगह बिलोंग टू नेचुरल नंबर है तो पहले वन की एन की जगह वन लिखेंगे अपन, उसके बाद में करेंगे वन बाई टू होगा, फिर वन बाई थ्री होगा, डॉट डॉट डॉट, फिर वन बाई एन होगा, one by n plus one होगा एंड सो ऑन। ओके, तो इस प्रकार से दोस्तों हमने देखा कि फर्स्ट में जो स्टार्टिंग टर्म है वो तो क्या है वन है, उसके बाद में उसकी हाफ हो गई, फिर वन थर्ड हो गई, उसके बाद में वन बाई एन, फिर one by n plus one. इस प्रकार से दोस्तों स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, मतलब कहीं भी कोई वैल्यू इक्वल नहीं है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है। तो हमने ये दोनों देख ली है। उसके बाद में करते हैं limit point of a sequence क्या होता है। ओके, जो नया पॉइंट है हमारा limit point of a sequence, limit point of a sequence, Hindi में इसको बोलते हैं अनुक्रम का सीमा बिंदु, अनुक्रम का सीमा बिंदु। ओके दोस्तों, अनुक्रम का सीमा बिंदु क्या होता है तो देखते हैं। जैसे कि मान लीजिए एक हमारे पास वास्तविक संख्या क्या है, अल्फा है। हमारे पास वास्तविक संख्या क्या है, अल्फा है। तो अल्फा को हम ये अल्फा को हम लिमिट पॉइंट बोल देंगे यदि यदि अल्फा के नेबरहुड में अनंत पद आ जाए। ओके, मतलब if every neighbourhood of alpha contain, if every if every neighbourhood of alpha contain infinite number of term of the sequence. Okay, यदि जो हमारे पास अल्फा है उसके जो नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म आ जाए, नेबरहुड का मतलब क्या है, मान लीजिए अगर वन और माइनस वन, जैसे देखो मैं आपको एक sequence बताता हूँ कि माइनस वन की पावर एन है तो आपको पता है ये आएगा माइनस वन वन फिर माइनस वन फिर वन। तो दोस्तों इसके अंदर हमने आपको बताया था रेंज इसकी क्या, क्या बनती है, वन और माइनस वन इसकी रेंज बनती है। इसका मतलब ये हुआ माइनस वन, ये हुआ वन। अब हम करना क्या चाह रहे हैं, ये हमारा वैल्यू क्या है, ए वन मान लीजिए इसको, इसको ले लेंगे ए टू, इसको ले लेंगे ए थ्री, इसको ले लेंगे A four and so on A five A six, इस प्रकार से हम लेते जाएंगे। तो हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि ए वन के नेबरहुड में कौन कौन से, ए वन के नेबरहुड में अनंत टर्म आने चाहिए, अनंत टर्म यहाँ पर आ रहे हैं। ए जो वन है यहाँ पर ए टू भी यही होगा, ए फोर भी यही होगा, ए सिक्स भी वैल्यू यही होगी, ए सेवन भी इसके नेबरहुड में होगा, मतलब A two A four A six A eight इस प्रकार से चलते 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 यहाँ पर इसके नेबरहुड में इतनी वैल्यू बनेगी। उसी प्रकार से दोस्तों माइनस वन के नेबरहुड में क्या बनेगा, ए नॉट बनेगा, फिर सॉरी ए वन बनेगा, फिर ए थ्री बनेगा, फिर ए फाइव बनेगा, फिर ए सेवन बनेगा एंड सो ऑन। इस प्रकार से हमारे नेबरहुड में ये वैल्यू बनती जाएगी। ओके, तो मैंने आपको बताया if every neighbourhood of alpha contain infinite number of term of the sequence, मतलब कि अगर हमारे पास जो ये नेबरहुड, नेबरहुड का मतलब आपको समझ में आया, ये मान लीजिए ये है तो इसको बोलते हैं नेबरहुड, इसके नेबरहुड में कितनी वैल्यू कंटेन कर रही है। ओके, तो नेबरहुड में हमारे पास क्या होना चाहिए, अनंत पद होने चाहिए। ओके, तो आइए इसकी जो थ्योरी है वो हम लिखते हैं, थोड़ा सा थ्योरी लिखते हैं, या फिर x n minus n, x n minus alpha less than epsilon होगा, और for all n belong to क्या है, नेचुरल नंबर है। और यहाँ से क्या लिखेंगे हम, यहाँ से इसको लिखेंगे अल्फा माइनस एप्सिलॉन, ये आपने BSc में जरूर किया होगा, और अल्फा प्लस एप्सिलॉन, वैसे कोई मीनिंग नहीं है, मीनिंगलेस है आपके, क्योंकि हम जब क्वेश्चन करेंगे तो इतना ज़्यादा यूज नहीं है, हम जहाँ तक करेंगे सफिशियंट है। ओके, तो x n belong to alpha minus epsilon और अल्फा प्लस एप्सिलॉन, जहाँ एन बिलोंग टू क्या है, नेचुरल नंबर है, या फिर alpha minus epsilon alpha plus epsilon में अनुक्रम के अनंत पद है। ओके, अल्फा माइनस एप्सिलॉन और अल्फा प्लस एप्सिलॉन के अनुक्रम में।
अनुक्रम में अनंत पद हैं। ओके, अनंत पद हैं। मैंने आपको अभी समझाया कि अनंत पद किस प्रकार से हैं। समझ में आ रही है मेरी बातें? मैंने आपको बताया कि नेबरहुड में इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म क्या करने चाहिए, कंटेन करने चाहिए, सीमी-, सीमा बिंदु होने के लिए, लिमिट पॉइंट होने के लिए जो हमारा लिमिट पॉइंट होगा उसके अंदर टर्म, उसके अंदर sequence के infinite number of term exist करने चाहिए। ओके, तो दोस्तों इसके बाद में अगर आपको एक और एग्जांपल बताऊं, जैसे अगर आपके पास ये हो कि x n equal to one by two, मान ले हमारे पास ये जो है वो हमने क्या लिया, sequence लिया है x n equal to one by two. इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, एक्स एन की वैल्यू कितनी होगी, वन होगी, वन बाई टू होगी। एक्स टू की वैल्यू भी कितनी होगी, वन बाई टू होगी। मतलब आप देख क्या रहे हैं, x one x two x three x n dot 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 x n plus one, फिर उससे आगे आप चले जाओ, है ना, तो वहां पर सबकी जगह वैल्यू क्या होगी, वन बाई टू होगी। मतलब आपको वन बाई टू के आसपास आपको इतने नंबर ऑफ टर्म मिल जाएगी, infinite number of term sequence आपको मिल जाएगी। इसका मतलब क्या होगा, लिमिट पॉइंट हमारा क्या होगा, इसका वन बाई टू होगा। आइए इसकी जो डेफिनेशन है वो हम जानते हैं। इसकी जो डेफिनेशन है वो आप इंग्लिश में लिखो आप, ताकि आपको ज़्यादा समझ में आएगा, क्लियरिटी होगी आपको, ठीक है। तो इसके बाद मैं हिंदी में कन्वर्ट कर दूंगा उसको। तो आपको लिखना है a real number alpha. Alpha क्या होता है, एक रियल नंबर है अल्फा। ओके, आप लिखेंगे दोस्तों a real number alpha is said to be a limit point of a given sequence. A real number alpha is said to be limit point of a given sequence xn. Okay, if यहाँ से इंपॉर्टेंट बात आती है, इफ एवरी, अब देखो एनबीडी का मतलब क्या है दोस्तों, नेबरहुड। ओके, इसको लिख देता हूँ, नेबरहुड मतलब पड़ोसी। Okay, if every neighbourhood of alpha contain, if, if every neighbourhood of alpha contain n contain infinite number of, number of term of the sequence xn. Okay, अभी हमने डेफिनेशन लिख दी है रियल नंबर अल्फा, एक रियल नंबर जो हमारा जो अल्फा है, ये जो अल्फा है रियल नंबर अल्फा, ये क्या कहलाता है, लिमिट पॉइंट कहलाता है ऑफ एक्शन के लिए। इफ एवरी नेबरहुड, अगर हमारे पास अल्फा के नेबरहुड में देखो alpha minus epsilon, alpha plus epsilon, if every neighbourhood of alpha contain infinite number of term of the sequence, हमें अल्फा के आसपास इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म मिलनी चाहिए sequence की। ओके, या हिंदी में आप लिखोगे, हिंदी में दोस्तों थोड़ा सा डिफिकल्ट बहुत ज़्यादा है ये, चलो फिर भी लिखते हैं। हिंदी में आप लिखोगे, क्योंकि लिमिट तो देखो, लिमिट पॉइंट तो आपको निकालना आना चाहिए। एक वास्तविक राशि अल्फा दिए हुए अनुक्रम का, दिए हुए अनुक्रम एक्शन का, दिए हुए अनुक्रम एक्शन का सीमा बिंदु, सीमा बिंदु, दिए हुए अनुक्रम का सीमा बिंदु कहलाता है यदि, यदि अल्फा के प्रत्येक नेबरहुड का मतलब होता है सामीप्य, समीप में, सामीप्य इसका मतलब क्या है, नेबरहुड, नेबरहुड में अनुक्रम, अनुक्रम एक्शन के अनंत पद हो। ओके, नेबरहुड में अनुक्रम के अनंत पद हो, वही बात हमने पहले लिखी थी, वही बात अभी यहाँ पर आपको बता दी। ओके, उसके बाद में दोस्तों, उसके बाद में दोस्तों एक दो इम्पोर्टेंट जो बात है वो लिमिट पॉइंट के लिए इम्पोर्टेंट बातें हैं। क्या है वो लिमिट पॉइंट के लिए बातें कि limit point of a sequence need not exist, कि जरूरी नहीं है अनुक्रम का सीमा बिंदु एग्जिस्ट करे ही। तो आप लिखोगे the limit point of a sequence need not exist, अनुक्रम का सीमा का बिंदु विद्यमान होना आवश्यक नहीं है। The limit point of a sequence need not exist, जरूरी नहीं है कि सीमा का बिंदु एग्जिस्ट करे। हिंदी में आप लिख लोगे। ओके, अनुक्रम का सीमा बिंदु का विद्यमान होना जरूरी नहीं है, आवश्यक नहीं है। दो नंबर जो पॉइंट है वो आप लिखोगे limit point need not be term of sequence, मैं आपको हिंदी और इंग्लिश के दोनों पीडीएफ दे दूंगा। ओके, आपको मेरे Telegram जो चैनल है IITian Academy नाम करके Telegram चैनल है, वहाँ पर जाइए आप, वहाँ पर आपको जितना भी मैं नोट्स बना रहा हूँ उसका आपको पीडीएफ मिल जाएगा। बाकी जहाँ से मैं थ्योरी लिखवा रहा हूँ वहाँ का भी आपको पीडीएफ जरूर मिल जाएगा। ओके, तो Telegram चैनल को आप जरूर ज्वाइन कर लें। The limit point need not be a term of the sequence. Okay, सीमा बिंदु का अनुक्रम का पद होना आवश्यक नहीं है। इसका हिंदी मीनिंग क्या है कि सीमा बिंदु का अनुक्रम का पद होना आवश्यक नहीं है। ओके दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये दोनों आपको पता होगा रिमार्क के बारे में। ओके, उसके बाद में अगर हमारे पास में हमने पहले तो एक इसका एग्जाम्पल किया था कि माइनस वन की पावर एन, तो आपने बताया था कितने लिमिट पॉइंट होंगे उसके, कितने सीमा बिंदु होंगे, वन माइनस वन सीमा बिंदु होंगे। ओके, फिर हमने किया कि x n equal to one by two होगा तो इसका क्या होगा, यूनिक लिमिट पॉइंट होगा। क्या होगा, यूनिक लिमिट पॉइंट या फिर अद्वितीय सीमा बिंदु बोलते हैं। यूनिक को क्या बोलते हैं, सिर्फ एक ही होगा सीमा बिंदु, अद्वितीय सीमा बिंदु होगा, मतलब यूनिक लिमिट पॉइंट होगा। X n equal to one by two का हमने आपको बताया यूनिक लिमिट पॉइंट कैसे होगा, ठीक है, ये हमने जान लिया। उसके बाद में दोस्तों एक होता है one by n, one by n. Okay, तो वन बाई एन होता है तो जब आप जीरो की तरफ अप्रोच करने लग जाओगे, जब हम जीरो की तरफ अप्रोच करने लग जाएंगे तो इसका लिमिट पॉइंट क्या होना, जैसे ही हम जीरो की तरफ जाएंगे, जैसे ही हम वन बाई एन पहले वन रखेंगे, क्या होगा इसका, पहले होगा, सॉरी पहले होगा, पहले होगा एन की जगह वन रखेंगे तो वन होगा, फिर क्या होगा वन बाई टू होगा, फिर वन बाई थ्री होगा, फिर वन बाई फोर होगा, dot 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 dot. Okay, फिर वन बाई इन्फिनिटी की तरफ अपन जैसे ही चलेंगे, वन बाई इन्फिनिटी की तरफ चलेंगे, one by n, one by n, उस प्रकार से इन्फिनिटी की तरफ चलेंगे तो इन्फिनिटी के आप नेबरहुड में देखोगे, जैसे ही अपन आगे की तरफ बढ़ते चलेंगे इन्फिनिटी के नेबरहुड में अपन देखेंगे कि इसका लिमिट पॉइंट एक बन रहा जीरो, जीरो के नेबरहुड में बहुत सारे अपने को वैल्यू मिलने लग जाएगी। ओके, क्योंकि अगर अपने ने यहाँ पर देखा, देखो ये अपना क्या है, वन है, ये अपना वन बाई टू मान लीजिए, ये अपना वन बाई थ्री मान लीजिए। ओके, ये अपना वन बाई फोर है, ये सॉरी मैं इसको थोड़ा बड़ा करके लिखता हूँ यहाँ पर, देखो इस, इसको समझने के लिए अपने ने क्या किया, ये अपना क्या था, वन बाई एन था, sequence इस प्रकार की थी, है ना। ये क्या था दोस्तों, मेरा वन था, ये मान लीजिए टू है। ओके, ये कितना हो गया, ये वन है, ये टू है और इसको मान लिया जीरो। तो यहाँ पर पहले मैंने वन रखा तो ये पहली मेरी जो sequence थी, कौन सी sequence, एक्स वन जो थी वो बन गई। ओके, एक्स टू क्या होगा, वन बाई टू होगा। ये कितना हो गया, वन बाई टू, इसको नाम दे दिया मैंने एक्स टू। इसके बाद में दोस्तों ये वन बाई फोर जो एक्स वन होगा, वन बाई फोर, क्योंकि देखो यहाँ से बनेगा एक्स वन, सॉरी पहले बनेगा वन, फिर बनेगा वन बाई टू, फिर बनेगा वन बाई थ्री, फिर बनेगा वन बाई फोर। ओके, तो ये तो था हमारा एक्स वन, ये था हमारा एक्स टू, ये बन रहा है दोस्तों, ये कौन सा है, एक्स फोर है। उसके बाद में और आगे बनता जाएगा। जैसे जैसे मैं देख रहा हूँ इसके नेबरहुड में कुछ नहीं है, इसके नेबरहुड में कुछ नहीं है, लेकिन जैसे जैसे मैं जीरो के अबाउट जाना, जीरो की तरफ जा रहा हूँ तो जीरो के नेबरहुड में बहुत सारी ऐसी वैल्यू मेरे को मिलेगी कि वन बाई हज़ार, वन बाई लाख, वन बाई दो लाख, इस प्रकार से अगर मैं जा रहा हूँ जीरो की तरफ, इन्फिनिटी की तरफ अप्रोच हो रहा हूँ मैं दोस्तों, तो यहाँ पर मेरे को देखने को मिलता है कि जीरो के नेबरहुड में बहुत सारी वैल्यू अपने को मिलने वाली है, जीरो के नेबरहुड में मिलने वाली है। इसका मतलब इसका एक लिमिट पॉइंट है या फिर सीमा बिंदु आप इसको बोल सकते हैं। ओके, तो वन बाई एन का एक सीमा बिंदु है, एक सीमा बिंदु है, क्या है, एक सीमा बिंदु है, और इस सीमा बिंदु का नाम क्या है, जीरो है। ओके, जो स्वयं अनुक्रम का पद नहीं है। ओके, ये जो यहाँ लिखोगे, जो स्वयं अनुक्रम का पद नहीं है। ओके, अनुक्रम का पद नहीं है। जो लास्ट वाली हमने दो नंबर थ्योरम लिखी थी, limit point need not be term of the sequence, जरूरी नहीं है कि अनुक्रम का पद हो, है ना। हमने इस थ्योरम से देख, हमने इस एग्जाम्पल से देखा कि लिमिट पॉइंट का जरूरी नहीं है कि वो टर्म, जो टर्म ऑफ ए sequence होना। ओके, तो इसके बाद में कंटिन्यू करते हैं। फिर दोस्तों एक और नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है, अगर आपको एक्स एन इक्वल टू मैं बोलूँ कि एन के स्क्वायर है, x n equal to n के स्क्वायर है, इसका कोई सीमा बिंदु कोई विद्यमान नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इस sequence में हमारे पास कैसी टर्म होगी, वन होगी। उसके बाद में अपन करेंगे दो, दो का स्क्वायर कितना होगा चार, फिर करेंगे तीन का स्क्वायर नौ, डॉट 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 ऐसे चलता जाएगा, एन प्लस वन, फिर एन प्लस वन का स्क्वायर डॉट डॉट डॉट, इस प्रकार से दोस्तों चलता जाएगा, है ना। तो हमारे पास ऐसी कुछ भी हमें नहीं मिला जिसके हम नेबरहुड में इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म देख पाएँ। इस प्रकार से आप लिखोगे सीमा बिंदु विद्यमान नहीं है। ओके, इसके अंदर क्या है, सीमा बिंदु विद्यमान नहीं है। ओके दोस्तों, सीमा बिंदु विद्यमान नहीं है। उसके बाद में एक बी डब्ल्यू साहब आए, बी डब्ल्यू जो थ्योरम थी उसके लिए क्या होगा, ओके, वेरस्ट्रस जो प्रमेय है उसको देखते हैं। ओके, बी डब्ल्यू जो प्रमेय है, बी डब्ल्यू जो थ्योरम है वो क्या कहती है। ओके, बी डब्ल्यू प्रमेय जो है वो क्या बोलता है, आइए उसको जानते हैं। ओके, उसका स्टेटमेंट क्या है दोस्तों, काफ़ी बार हमने देखा कि ऐसी छोटी छोटी जो थ्योरम होती है वो कई बार स्टेटमेंट में आ जाती है, और स्टेटमेंट में आजकल क्योंकि क्वेश्चन है वो अच्छे लेवल के बनने लगे हैं। पहले तो डायरेक्ट पी टेस्ट आता था, सब किसी भी आप एग्जाम में उठा के देखिए 2015 से पहले एक आपको पी टेस्ट का क्वेश्चन अवश्य मिलेगा, कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट पूछा जाता है। लेकिन आज के समय जो लेवल है उसका थोड़ा सा हाई हो चुका है, आपको इन थ्योरम से रिलेटेड भी स्टेटमेंट देखने को कहीं भी मिल सकते हैं। ओके, और अगर आपने देखा होगा, अगर आप CSIR NET का एग्जाम दिए होंगे तो इसमें जो थ्योरम का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होता है मल्टीपल सिलेक्टेड क्वेश्चन करने में। ओके, और GATE के एग्जाम में भी यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनते हैं। आइए जानते हैं इस चीज़ के। तो हमारा जो बी डब्ल्यू का स्टेटमेंट जो था, जो दोस्तों स्टेटमेंट है बी डब्ल्यू का, वो क्या कहता है, एवरी बाउंडेड sequence, BW का जो स्टेटमेंट है वो है every bounded sequence has has at least one limit point, one limit point. Every bounded sequence has at least one limit point. प्रत्येक परिबद्ध अनुक्रम का कम से कम एक सीमा बिंदु अवश्य होता है। ओके, हिंदी में बता देता हूँ आपको, क्योंकि देखो इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप हायर लेवल की कोई भी किताबें पढ़ोगे, MSc जब हम करते हैं तो भी इंग्लिश का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, तो इतना तो आपको पता होना चाहिए। ओके, लेकिन फिर भी लिख देते हैं, प्रत्येक परिबद्ध अनुक्रम, परिबद्ध का मतलब क्या है, बाउंडेड, प्रत्येक परिबद्ध अनुक्रम का कम से कम एक सीमा बिंदु होता होता है। ओके, जो भी हमारी बाउंडेड sequence होगी उसका हमें एक लिमिट पॉइंट एग्जिस्ट अवश्य करता है। ये हमारे बी डब्ल्यू साहब ने हमें बताया, जो कि स्ट्रेट फॉरवर्ड है, सबको पता है। Okay, every bounded sequence has at least one limit point. Okay, उसके बाद में दोस्तों, उसके बाद में दोस्तों, उसके बाद में दोस्तों हमारे पास आता है कि कन्वर्जेंट क्या होता है, डाइवर्जेंट क्या होता है। हम इस स्टेट में अब पहुंच चुके हैं कि हमें कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट के बारे में अब समझना चाहिए, है ना। पहले हमने जितनी भी थ्योरी की थी, पहले हम उसका बेस बनाना चाह रहे थे, कब हम कन्वर्जेंट बोलेंगे, कब डाइवर्जेंट बोलेंगे। डायरेक्ट हम किसी भी चीज़ को कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट नहीं बता सकते। ओके, तो हमारा पहले का बेस बन चुका है। लेक्चर नंबर टू के अंदर हम अब जानेंगे कन्वर्जेंट क्या होता है, डाइवर्जेंट क्या होता है। ओके, आइए शुरू करते हैं।
convergent sequence, convergent sequence इसका मतलब दोस्तों अभिसारी, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, अभिसारी अनुक्रम, अभिसारी अनुक्रम। ये बातें आपको ध्यान रखनी है दोस्तों, कई बार काफी बार स्टूडेंट के ये कंफ्यूजन रहता है, अपसारी क्या होता है, अभिसारी क्या होता है। ओके दोस्तों, यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि convergent sequence है उसको आप अभिसारी बोलेंगे और divergent sequence है उसको आप अपसारी बोलेंगे। आपको मोस्टली कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट ही ध्यान रखना है। तीन नाम आता है उसके अंदर, convergent sequence क्या होता है और divergent sequence क्या होता है, ऑसिलेटरी sequence क्या होता है। आपको इस प्रकार से अभिसारी, अपसारी और दो लाइन मान ये आप छोड़ दीजिए, कन्वर्जेंट, डाइवर्जेंट और ऑसिलेट sequence आप पढ़ेंगे। ओके मेरे साथ। तो convergent sequence क्या होती है, convergent sequence करने के लिए हमारे पास कोई भी दोस्तों क्या होता है, एक एक्शन sequence होती है। एक्शन क्या है, एक sequence है। तो एक्शन, एक्शन जो sequence है उसके अगर हमने limit n tends to infinity कर दिया, उसकी वैल्यू अगर हमारे पास फाइनाइट आती है तो हम बोलेंगे इसको कि ये हमारी convergent sequence है। अगर इनफाइनाइट आती है मतलब प्लस माइनस इन्फिनिटी आता है तो हम बोलते हैं ये divergent sequence है। ओके, तो आइए इसकी डेफिनेशन लिखते हैं। हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास एक्शन कोई sequence है और अगर हम limit, limit n tends to infinity कर रहे हैं एक्शन के ऊपर, limit n tends to infinity xn equal to L, और एल जो है अगर हमारी फाइनाइट आती है, क्या आती है, फाइनाइट आती है, तो हम बोलेंगे दोस्तों ये क्या है, convergent sequence है। आइए इसकी डेफिनेशन लिखते हैं। A sequence xn is called convergent. दोस्तों कन्वर्जेंट को जो है वो शॉर्टकट में ऐसे लिखते हैं सी जी टी। आगे से अगर मैं सी जी टी लिखता हूं तो कन्वर्जेंट आप समझना है कन्वर्जेंट, और अगर मैं डी जी टी लिखता हूं तो आपको समझना है डाइवर्जेंट लिखा गया। ओके, तो sequence को हमने लिखा S E Q N. Okay, इस प्रकार से आपको कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट का भी आपको पता होना चाहिए। इस प्रकार से a sequence xn is called convergent if, if its limit, its limit is finite, its limit is finite. Okay दोस्तों, a convergent a sequence xn is said to be convergent if limit is finite. Okay, और इसको हमने ये बता दिया, या फिर आप हिंदी में लिखना चाहो एक अनुक्रम आप लिखोगे, एक अनुक्रम जो है वो एक्शन क्या कहलाता है, कन्वर्जेंट कहलाता है, या फिर लिखोगे आप अभिसारी कहलाता है, अभिसारी कहलाता है यदि लिमिट क्या हो, फाइनाइट हो, यदि इसकी लिमिट फाइनाइट हो या फिर परिमित हो। इसकी सीमा, लिमिट को बोलोगे हिंदी में सीमा, इसकी सीमा परिमित हो। ओके, परिमित हो। ओके दोस्तों, यहाँ तक हमने कर लिया। इसकी सीमा क्या होनी चाहिए, परिमित होनी चाहिए। और हमने आपको बताया किस प्रकार से हमें देखना होता है। Limit n tends to infinity x n equal to L करते हैं तो ये क्या होता है। ओके, और उसके बाद में दोस्तों आता है divergent sequence. ओके, इसके बाद में लिखते हैं divergent sequence. डाइवर्जेंट को लिखते हैं डीजीटी से, divergent sequence. ओके, इसको बोलते हैं हिंदी में अपसारी, अपसारी अनुक्रम, अपसारी अनुक्रम इसको बोलते हैं दोस्तों। और अपसारी अनुक्रम करने के लिए परिमित नहीं होना चाहिए। मतलब क्या है कि जब आप लिमिट लगाओगे एन टेंस टू इन्फिनिटी के और एक्शन के, तो दोस्तों प्लस इन्फिनिटी आना चाहिए, माइनस इन्फिनिटी आना चाहिए, इसका मतलब परिमित नहीं है। तो आप लिखोगे कि अनुक्रम एक्स एन अपसारी कहलाता है, अपसारी कहलाता है यदि, यदि limit n tends to infinity x n क्या है, परिमित नहीं है। ऊपर वाला क्या था, परिमित था, ये क्या है, परिमित नहीं है। ओके दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इतना आपको समझ में आया होगा कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट क्या होता है। उसके बाद में नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके जो एग्जाम्पल है वो करने की कोशिश करेंगे कि कन्वर्जेंट क्या है और डाइवर्जेंट क्या है। जब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और दोस्तों को आप शेयर करें ताकि दोस्तों की हेल्प हो सके। और thank you, thanks for watching, bye bye.